आज मैं आपके साथ शेर कर रही हूँ मिस्सी रोटी की रेसिपी यानि के बेसन की रोटी जिसे पंजाब और राजिस्तान में काफी पसंद किया जाता है और ये वहाँ की टेडिशनल रेसिपी है इससी रोटी डिलेशेस होने के साथ साथ बहुती निटिशन भी होती है और शुगर के पेशन्स के लिए काफी फायदे मंद होती है आप इसे लंच या डिनर में बना सकते हैं वैसे तो आप साल भर में इसे कभी भी बना कर खा सकते हैं लेकिन बरसात के मौसम में इसका टेस् नहीं है बहुत ही सिंपल और कुईक रेसिपी है तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी देड़ कप गिहूं का आटा और देड़ कप बेसन दोनों एक्वल कॉंटिटी में ले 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 आँ नमक अपने टेस्ट के अकोडिंग आट कर दें एक छोटी सा इसकी प्यास बारिक कटी हुई दो हरे मिर्च बारिक कटी हुई एट कर देंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर एट करेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर एट करेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी एट करेंगे एक चोटा चम्मच अजवाईन एट करेंगे दो बड़े चम्मच ओईल एट किया है इससे रोटियां काफी सॉफ्ट बनेंगी अब सारे चीज़ों को अच्छी तरहां से मिक्स कर लेंगे अब इसमें गुनगुना पाने डालेंगे और आटा गुन लेंगे जिस तरहां से नॉर्मल रोटियों का आटा गुनते हैं उसी तरहां से आटा गुन लेना है थोड़ा थोड़ा करके पानी आट करें और गुंगना पानी यूज़ करें आटा हमें बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं करना है और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना है इस तरह से डो रेडी कर लेंगे अब हम इसके उपर से ओईल डाल देंगे एक चमच और अच्छी तरह से फिर से से गुंद लेंगे उपर से ओईल लगा दे और इसे ढखकर हम 20 मिनट के लिए रेस्ट देंगे अब 20 मिनट हो चुके हैं आटे से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसकी पेड़े बना लेंगे जिस तरह नॉर्मल रोटी के पेड़े बनाते हैं जिस भी साइस के आपको रोटी चाहिए हो इतने बड़े पेड़े बना लें और बिल्कुल नॉर्मल रोटी की तरह ही हम इसे बेल लेंगे रोटी बिल चुकी है तवा हमने पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था यह गर्म हो चुका है इस पर रोटी डाल देंगे हम और कुछ सेकंड के बाद हम इसकी साइट चेंज कर देंगे और उसके बाद इस तरहां से दबाते हुए अच्छी तरहां सेक लेंगे आप चाहें अगर तो तवा अब कुछ से तरहां से सारी रोटी अडों रेड़ी कर ली हैं अब आपको सर्फ करके दिखातें तो यह मेंस्टी रोटी बिलकुल तैयार है परोष ने के लिए आप इसे चटनी और पर किसी भी सफ़ शहाए के साथ सफ रफ कर सकते हैं उपर से बटर लगाए और गर्म-ग आप तक सबसे पहले पहुच सकें अब मुझे इजादत दीजे फिर मुलाकात होगी आप से एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए अला हाफिज बाई बाई